हेलो स्टूडेंट, मैं आपकी teacher Vandana Bharti, class twelfth commerce, subject business का चैप्टर टू। कल हमने आपको जो है विज्ञापन का अर्थ और विज्ञापन के विभिन्न साधन या माध्यमों के बारे में हमने आपको बताया था। आज हम उसी के आगे आपको विज्ञापन के लाभ के बारे में बताएँगे। तो विज्ञापन के लाभ के बारे में बता रहे हैं। विज्ञापन के लाभ जो हैं उनसे जनता और उपभोक्ताओं और मध्यस्थों को निम्न प्रकार के लाभ मिलते हैं। सबसे पहली बात तो विज्ञापन के लाभ को चार भागों में बांटा गया है। उत्पादकों को लाभ, उपभोक्ताओं को लाभ, मध्यस्थों को लाभ, समाज को लाभ। ठीक है, अब इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे कि इन सभी लोगों को कैसे और कौन-कौन से लाभ मिलते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं उत्पादकों को लाभ। उत्पादकों को कैसे लाभ मिलता है? उत्पादकों को विज्ञापन के माध्यम से निम्नलिखित लाभ प्राप्त होते हैं, जैसे नए उत्पाद का परिचय करवाने में सहायक है, पुराने उत्पादों की मांग में वृद्धि में सहायक है विज्ञापन, बाजार क्षेत्र की वृद्धि में सहायक है, प्रतियोगिता का सामना करने में सहायक है विज्ञापन, ब्रांड प्राथमिकता उत्पन्न करने में भी विज्ञापन बहुत ही सहायक या लाभप्रद होता है। उत्पादन लागत की में कमी में सहायक है, ख्याति में भी वृद्धि होती है विज्ञापन के माध्यम से। दूसरा है उपभोक्ताओं को क्या-क्या लाभ होते हैं। उपभोक्ताओं को निम्नलिखित लाभ प्राप्त होते हैं विज्ञापन से। विभिन्न उत्पादों का ज्ञान होना, अच्छी किस्म की वस्तुएँ कम मूल्य पर उपलब्ध हो जाती हैं, शोषण का डर नहीं रहता है, माल खरीदने में सुगमता या आसानी रहती है, अनावश्यक मध्यस्थों की समाप्ति हो जाती है और समय की बचत और वस्तुओं के चुनाव में भी सुविधा मिलती है। नेक्स्ट है आपका मध्यस्थों को लाभ। तो मध्यस्थों को निम्नलिखित लाभ प्राप्त होता है, जैसे कि मध्यस्थ यानी कि थोक व्यापारी या फुटकर व्यापारी, ये लोग मध्यस्थ कहलाते हैं। जैसे वस्तुओं का विक्रय करने में सरलता, आय में स्थायी रूप से वृद्धि हो जाती है, बाजार का अध्ययन करके माल के संबंध में जानकारी देना, और इसी प्रकार समाज को भी विज्ञापन के बहुत अधिक लाभ प्राप्त होते हैं। समाज को देखिए क्या-क्या लाभ प्राप्त होते हैं। अधिक रोजगार बढ़ाने में सहायक होता है विज्ञापन, जीवन स्तर के सुधार में भी सहायक होता है विज्ञापन, और देश के आर्थिक विकास में भी सहायक होता है विज्ञापन। हमने आपको आज के इस वीडियो में विज्ञापन के लाभ के बारे में बताया है। इसके आगे हम आपको विज्ञापन के दोष के बारे में कल के वीडियो में बताएंगे।